नमस्कार, आपका स्वागत है। हिंदू धर्म में हर त्यौहार का एक विशेष महत्व होता है, लेकिन नवरात्रि का खास महत्व होता है। नवरात्रि साल में दो बार आती है, एक चैत्र माह में और दूसरी शारदीय नवरात्रि। नवरात्रि के पवित्र दिनों में नौ दिनों तक MATA RANI की उपासना की जाती है। इन दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए सभी लोग व्रत व अनुष्ठान करते हैं। नवरात्रि इस महीने की 26 तारीख से शुरू होने वाली है। ऐसे में लोग पहले से ही तैयारियां करके रख लेते हैं। नवरात्रि में जो भी मनुष्य पूरी श्रद्धा से माँ दुर्गा की आराधना करता है, उसके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन दिनों माँ के नौ स्वरूप की पूजा करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करती है। नवरात्रि के नौ दिन तक व्रत रखने को लेकर कुछ नियम और धार्मिक मान्यताएं भी है, जिनका पालन किया जाना आवश्यक होता है। नियमों के विपरीत करने पर देवी माता रुष्ट हो सकती है। नवरात्रि उपवास के दौरान लहसुन, प्याज, चावल, मांस, अंडे और मसाले जैसे हल्दी, धनिया, हींग, गरम मसाला और लौंग को सेवन नहीं करना चाहिए। इस दौरान सामान्य नमक के उपयोग से भी बचना चाहिए और इसके बजाय सेंधा नमक का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा सरसों के तेल या तिल के तेल जैसे गर्मी पैदा करने वाले तेलों से भी बचना चाहिए। भक्त इसके बजाय मूंगफली का तेल या घी का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा शराब और तंबाकू का सेवन करना भी वर्जित माना गया है। व्रत के समय अपना खाना बनाने के लिए आप जीरा, काली मिर्च और सेंधा नमक जैसे मसालों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही आप सिंगाड़े का आटा, बाजरा, राजगिरा, मूंगफली, साबूदाना, दूध, दही जैसी चीजों का सेवन कर सकते हैं। इन नियमों का पालन करने से MATA RANI की कृपा मिलती है और सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं ऐसी कौन सी बातें हैं जिसे नवरात्रि के दिन में नहीं करनी चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहली बात, निर्जला व्रत जैसे कठोर व्रत रखने का प्रयास न करें। इस व्रत में श्रद्धालु व्रत पूरा न होने तक पानी की एक बूंद का भी सेवन नहीं करते। कई लोग फलाहार व्रत का भी पालन करते हैं। इसमें फल और दूध जैसी हल्की चीजें लेने की अनुमति होती है। दूसरी बात, भारतीय परंपरा में कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना गया है। यही कारण है कि नवरात्रि में कन्या पूजन या कंजे का पूजन कर लोग पुण्य की प्राप्ति करते हैं। माना जाता है नवरात्रों दौरान किसी भी कन्या महिला के प्रति असम्मान का भाव न आने दे। शास्त्रों में यहाँ तक कहा गया है कि यत्र नार्यास्तु पूजयन्ते रमन्ते तत्र देवता। किसी भी कन्या का अपमान होने पर माँ दुर्गा नाराज हो सकती है। तीसरी बात, यदि आपने घर में कलश स्थापना की है या माता की चौकी या अखंड ज्योति लगा रखी है तो घर खाली ना छोड़े, यानी घर में किसी न किसी को होना बहुत जरूरी होता है।
साथ ही व्रत के दिनों में दिन में सोना भी मना है। चौथी बात, नवरात्रि के दिनों में बहुत से लोग व्रत में होते हैं। ऐसे में कलह करने से बचना चाहिए, क्योंकि कलह से व्रतधारी की आत्मा को दुख पहुंचता है, जिससे देवी माँ रुष्ट हो सकती है। ऐसे में कोशिश करें कि हर प्रकार के वाद विवाद से दूर रहना चाहिए। श्री रामचरित मानस में भी ऐसा कहा गया है कि जहां सुमति तहां संपत्ति नाना, जहां कुमति तहां विपत्ति निदाना, यानी कि लड़ाई झगड़े वाले घर में लक्ष्मी नहीं ठहरती। पांचवी बात, माना जाता है कि व्रत करने वाले को नवरात्रि के नौ दिनों तक अपना समय फिजूल की बातों में न लगाकर धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए। इन दिनों दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। छठी बात, नवरात्रि के पावन दिनों में सात्विकता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आहार, व्यवहार और विचार में सात्विकता होना जरूरी है, तभी नवरात्रि के व्रत का पूरा लाभ मिल सकता है। आप इन दिनों प्याज, लहसुन और मांस मदिरा का सेवन ना करें। नवरात्रि के नौ दिनों तक पूर्ण सात्विक आहार लेना चाहिए। सातवीं बात, नवरात्रि के दिनों में काम भावना पर नियंत्रण रखना अति आवश्यक है। इन दिनों महिलाओं और पुरुष को दोनों ब्रह्मचार्य का पालन करना चाहिए। माँ की पूजा अर्चना साफ मन से करने से ही माँ प्रसन्न होती है, इसलिए इन दिनों शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तो दोस्तों, ये थी वो बातें जिसे नवरात्रि में हमें भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आई है तो कमेंट में जय माता दी, जय माँ दुर्गा अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।